नमस्कार किसान भाइयों, आपके अपने यूट्यूब चैनल nandigram में आपका स्वागत है। इस वीडियो में लहसुन से संबंधित सभी जानकारी दी गई है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। लहसुन के निर्यात में धीरे धीरे इजाफा दिख रहा है। देश में भी इसकी डिमांड बढ़ने वाली है। लहसुन के भाव में कब तक तेज़ी देखने की उम्मीद लग रही है और निर्यात की क्या स्थिति है, जानेंगे पूरी रिपोर्ट इस वीडियो में। लहसुन के उत्पादन में मध्य प्रदेश सबसे आगे है। मध्य प्रदेश पिछले तीन वर्षों से नंबर वन पर बना हुआ है। दूसरे नंबर पर राजस्थान आता है। लहसुन की कीमतों में लगातार एक महीने से गिरावट देखने को मिली है। फरवरी महीने में जब नई लहसुन की आवक आनी शुरू हुई थी तो इसके भाव में अचानक काफ़ी तेज़ी देखने को मिली थी और भाव दस हज़ार रुपये क्विंटल तक हो गया था। पर वह तेज़ी पक्की तेज़ी नहीं थी, क्योंकि पुरानी लहसुन और नई लहसुन की आवक बहुत कम थी। उसके बाद हर दिन गिरावट बनती गई। अब तो लगभग आधे दाम पर मंडियों में बिक रहा है। किसान भाइयों, कृषि संबंधित जानकारी के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। पर अभी जो बाज़ारों में दिख रहा है, यह आखिरी मंदी मानी जा सकती है। लगभग एक हफ्ते से इसके भाव समान बने हुए हैं। कहीं ना कहीं अच्छी क्वालिटी की लहसुन में उठावों की तरफ बाजार जाता हुआ दिखाई दे रहा है। फिलहाल पूरे देश की मंडियों में लहसुन की आवक चरम पर है, जिससे बिकवाली काफ़ी जोरों पर है। लहसुन की गीली होने की वजह से स्टॉक में नहीं भेजा जा रहा है। व्यापारी जो भी खरीदते हैं उसे जल्द से जल्द बेचना पड़ता है। गीली होने की वजह से उनकी क्वालिटी भी काफ़ी ख़राब हो जाती है, तो मंडियों में बिकवाली का प्रेशर बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। गीला होने की वजह से निर्यात में जो मांग आ भी रही है वह पूरा नहीं हो पा रही है। पर अब मौसम में बदलाव आ रहा है और गर्मी भी पड़ रही है, जिससे किसानों को लहसुन सूखने में आसानी होगी और जैसे ही सूखी लहसुन मंडी में आनी शुरू होगी तो स्टोर करने वाले और निर्यातकों की लेवाली तेज हो जाएगी, क्योंकि सूखी लहसुन आने के बाद अगर भाव कम मिलते हैं तो किसान भी लहसुन नहीं बेचते हैं और उसे स्टॉक कर लेते हैं, तो फिर लहसुन की डिमांड बढ़ेगी, आवक सीमित होने लगेगा, जिससे इसके भाव को एक सपोर्ट मिलेगा। जैसा कि मध्य प्रदेश में सबसे बेहतर क्वालिटी का लहसुन रतलाम और उज्जैन ज़िले का ही माना जाता है, जो देश के दिल्ली, मुंबई, मद्रास जैसे महानगरों में धाक जमाए हुए हैं। रबी सीजन में उत्पादन भी अधिक होता है। औषधि गुण और स्वाद भी बेहतर होने के कारण सऊदी अरब, बांग्लादेश और मलेशिया में रतलाम की लहसुन की अच्छी मांग रहती है। किसान भाइयों, अभी मंडियों में लहसुन का दाम तो बहुत कम है, तो लहसुन का भाव आधे अप्रैल तक बढ़ने की संभावना है, तो आप इंतज़ार कर सकते हैं। इसी प्रकार की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।